स्तब्ध हूँ दुखद समाचार सुनकर कि सिनेमा जगत के एक सितारा अपूरणीय क्षति देकर चीर निद्रा में हमेशा के लिए चला गया। भगवान उन्हें शांति और सद्गति प्रदान करे। इस बेहतरीन कलाकार को हमारा सलाम। आइए जानते हैं मुकम्मल कलाकार की अधूरी कहानी। खजूरिया निवासी श्रीमती शाहिदा बेगम खान और श्री यासीन अली खान के घर 7 जनवरी उन्नीस सौ सड़सठ को पुत्र रत्न की प्राप्ति हुई, जिनका सबने मिलकर नाम साहेबजादे इरफान अली खान रखा। बाल्यकाल से आपको क्रिकेटर बनने का शौक था, लेकिन घर की आर्थिक स्थिति सही न होने के कारण इस सपना को अधूरा छोड़ आपने पढ़ाई में मन लगाने लगे। एमए करने के पश्चात उन्नीस सौ चौरासी में आपने एक्टिंग कोर्स के लिए नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा में एडमिशन लिया, जहां आपने बारीकी से एक्टिंग की अध्ययन कर उसमें महारत हासिल की। क्रिकेट की तरह ही आपको किताब पढ़ने का शौक रहा है। किताब लेती कुछ नहीं है, हमेशा देती है। किताब ज्ञान का अथाह सागर है। किताब आपके कल्पना को वास्तविकता में बदलने की ताकत रखती है। किताब हमेशा आपको श्रेष्ठ से श्रेष्ठतम बनाती है, इसलिए किताब आपकी पहली पसंद रहे। एक्टिंग के सफल अध्ययन के पश्चात आपको सलाम बॉम्बे में काम करने का मौका मिला, जिसे 1988 में रिलीज के पश्चात आपके काम को देखकर बहुत सारे मेकर्स ने आपके अभिनय को सराहा। उसके बाद आप मुंबई के लिए प्रस्थान किए, जहां आपने दूरदर्शन के बहुत सारे यादगार सीरियल्स किए, जिनमें से चाणक्य, भारत एक खोज, सारा जहां हमारा, बनेगी अपनी बात, चंद्रकांता, श्रीकांत आदि। इसके अलावा आपने प्राइवेट चैनल्स के बहुत सारे सीरियल्स किए। तेईस फरवरी उन्नीस सौ पंचानवे को आपने अपने सहपाठी लेखक और एनएसडी पास आउट सुतापा सिकदर से शादी की। ऐसा कहा जाता है कि आपने सीरियल के वही घिसे पिटे रोल और फिल्मों में काम न मिलने से परेशान होकर आप दिल्ली जाने का निर्णय किया, लेकिन आपके दोस्त ने थोड़ा रुक कर इंतज़ार करने को कहा। उसके बाद आपने बॉलीवुड और हॉलीवुड में सत्तर से ज़्यादा फ़िल्मों में काम किया। उसके बाद आपकी एक साल में दो दो तीन तीन फ़िल्में रिलीज़ होने लगी। इन फ़िल्मों के लिए आपको फिल्म फेयर अवार्ड, राष्ट्रीय पुरस्कार, आईफा आदि जैसे चौंतीस से ज़्यादा अवार्ड मिले आपको। आपके द्वारा एक्ट किए गए कुछ फ़िल्मों के नाम इस तरह है। मकबूल, धुन the fog, footpath 2003, on man at work चार, हासिल 2003, रोग 2005, लाइफ ऑफ़ मेट्रो 2007, मुंबई मेरी जान, स्लम डॉग मिलीनियर 2008, चमकू 2008, एसिड फैक्ट्री 2009, बिल्लू 2009, राइट या रॉन्ग, नॉकआउट 2010, ये साली ज़िंदगी, सात खून माफ़ 2011, पान सिंह तोमर 2012, साहेब बीबी और गैंगस्टर रिटर्न 2013, डी डे 2013, लंच बॉक्स 2013, गुंडे 2014, हैदर 2014, किस्सा 2015, पीकू 2015, Jurassic World 2015, life of Pi Hindi medium, Madaari, the expose English medium 2020 आदि ये सारी फ़िल्में हैं। आपके इस छोटे से फिल्मी सफ़र में आपको चौंतीस से ज़्यादा फ़िल्म अवार्ड और सम्मान से आपको नवाजा जा चुका है, जिसमें से मकबूल और हासिल में बेस्ट निगेटिव रोल के लिए आपको फ़िल्म फेयर अवार्ड से नवाजा जा चुका है। तो वहीं लाइफ इन मेट्रो में बेस्ट सपोर्टिंग रोल के लिए ये किताब आपको मिल चुका। तो वहीं पान सिंह तोमर के लिए राष्ट्रीय फ़िल्म पुरस्कार मिला बेस्ट एक्टर के लिए। हिंदी मीडियम फ़िल्म में बेस्ट एक्टर का फ़िल्म फेयर अवार्ड आपने अपने पास रखा। तो वहीं 2011 में भारत सरकार ने नागरिक सम्मान पद्मश्री से आपको नवाजा। 2012 में आपने अपने नाम के स्पेलिंग में थोड़ा सा परिवर्तन किया, सिंगल are के जगह डबल आर का उपयोग करना शुरू किया। आपका मानना था कि डबल आर से आपके नाम के उच्चारण में एक्स्ट्रा साउंड मिलेगी। 2016 के एक इंटरव्यू में आपने कहा था कि आपका पहचान आपके कर्म से होना चाहिए, न कि आपके वंश से, इसलिए आपने अपने नाम के आगे लगने वाले खान को ड्रॉप कर दिया।
आप पिछले कुछ समय से कैंसर जैसे घातक बीमारी से ग्रसित थे। इसी बीच आपकी माता श्री की 25 अप्रैल 2020 को स्वर्गवास हो गई, लेकिन लॉकडाउन के कारण आप उनके अंतिम यात्रा में जा न सके और 28 अप्रैल को आप अपनी बीमारी को लेकर मुंबई के एक हॉस्पिटल में एडमिट हुए, जहां 29 अप्रैल को आप चीर निद्रा में हमेशा के लिए चले गए। सादगी आपकी पहचान थी, आप जैसा कोई नहीं। एक मुकम्मल इंसान और एक मुकम्मल एक्टर, लेकिन कहानी अधूरी छोड़ गए। आप बहुत याद आएंगे, आपको हमारा नमन।